हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज आप लोगों का नीट का एग्जाम है। प्रिपरेशन ऑलरेडी आप लोग कर चुके होंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट सामान हैं, जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको एग्जाम में लेकर जाने हैं, आप अपने बैग में पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स को एक बार फिर से चेक करके रख लीजिएगा। और आप विशेषकर ध्यान रखना कि आपको किन किन चीज़ों का जो एनटीए ने अपने मतलब कि रूल बताए हैं, उस रूल के अनुसार कौन कौन सी ड्रेस पहन कर जानी है। जैसे जूते वगैरह नहीं पहन के जाने, शर्ट पहन के नहीं आनी, कॉलर वाली टी शर्ट नहीं पहन के जानी। तो जो जो उन्होंने रूल बताए हैं उस रूल को आप अच्छे से फॉलो करके तब आप वहाँ पर जाइएगा। कोई भी आपको छोटी से छोटी मिस्टेक भी आपको एग्जाम टाइम में नहीं करनी है। आप अच्छे से खुशी खुशी एग्जाम में जाइए और एग्जाम का एग्जाम जो हॉल है वहां पर कम से कम आधा से एक घंटे पहले वहां पर आप पहुंच जाइए, क्योंकि हम देख रहे हैं यूपी में आ, मतलब कि बहुत से इलाकों में बारिश की संभावना है, मौसम बहुत ख़राब है, तो बारिश की वजह से जाम वगैरह मिल सकता है या कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो आप कोशिश करिए कि पहले से ही आप वहां पर पहुंच सकें, जिससे कि बहुत सारी परेशानी का सामना आप लोगों को ना करना पड़े। क्योंकि एक छोटी सी गलती से अगर आपका एग्जाम छूट जाता है किसी भी कारण से, तो आपकी पूरी साल बर्बाद हो जाती है। बहुत दुख होता है अगर कोई व्यक्ति मतलब कि जब पूरी साल तैयारी करता है और एंड टाइम पर जब वो क्लास में या फिर एग्जाम में नहीं बैठ पाता है। आप अच्छे से जाइएगा, जब वहां पर आप पहुंचेंगे तो बिल्कुल भी घबराइएगा मत, क्योंकि आपको बता दें <clears throat> जैसे आप मान लीजिए यूपी बोर्ड के स्टूडेंट है, तो बहुत से क्या काम करते हैं कि जो स्टूडेंट होते हैं मतलब कि घबरा जाते हैं कि कोई कहाँ से आया है, कोई कहाँ से आया, मतलब बड़े बड़े चश्मा लगाकर आते हैं, इंटेलिजेंट बनते हैं कि हम दस घंटे पढ़ते हैं, बारह घंटे पढ़ते हैं। कौन क्या पढ़ता है दूसरे के ऊपर अपने आप को कंपेरिजन लास्ट टाइम में बिल्कुल नहीं करना है। बस आपको अपने आप पर भरोसा रखना है, अपने आप पर आप लोगों को विश्वास होना चाहिए कि जो मैं करूंगा वो मैं सही करूंगा, और आप अपनी फुल एफिशिएंसी के साथ वहां पर एग्जाम में बैठेंगे, पॉजिटिव रहेंगे और आपके जो भी क्वेश्चन हैं आप उन्हें अच्छे तरीके से करेंगे। जब आप क्वेश्चन हॉल में मतलब सॉरी जब आप एग्जाम हॉल में बैठने के लिए जाएं तो आप पूरा का पूरा जो तीन घंटे का समय है आप इधर उधर की चीज़ों को बिल्कुल मत देखना। एग्जाम एग्जाम के पेपर जो हाथ में आप लोगों के आ जाए तो पूरा का पूरा ध्यान उसकी तरफ होना चाहिए। आसपास में क्या हो रहा है, कौन बैठा है कौन नहीं बैठा, डजेंट मैटर, आपका पूरा ध्यान फुल फोकस आपके क्वेश्चन पेपर की तरफ होना चाहिए। जैसे ही जितनी भी इंफॉर्मेशन है क्वेश्चन पेपर में भरने वाली है वो सारी भर दीजिएगा। उसके बाद का आपका काम है कि तीन घंटे में आप लोग उस क्वेश्चंस को, उस टॉपिक को, उस चैप्टर को सबसे पहले करना। जैसे मान लीजिए इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी दे रखा है, तो आप पहले ये चेक करो कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, आपका सबसे ज़्यादा पकड़ किस सब्जेक्ट पर है। अगर आपकी फिजिक्स पर पकड़ अच्छी है तो पहले फिजिक्स को सॉल्व करो, अगर आपकी बायोलॉजी पर पकड़ अच्छी है तो बायोलॉजी को सॉल्व करो, अगर आपकी केमिस्ट्री पर पकड़ अच्छी है तो केमिस्ट्री करो। और जो सबसे वीक आपका सब्जेक्ट है उसके क्वेश्चंस आपको सबसे लास्ट में करने हैं। पहला प्राइमरी काम है कि आप सबसे ज्यादा जो आपको अच्छा लगता है सब्जेक्ट उसके क्वेश्चंस आप आसानी से कर पाओगे, उसे अच्छे से कर पाओगे। जब क्वेश्चंस आपके बहुत सारे बनेंगे, जैसे मान लो आपका बायोलॉजी फेवरेट है, बायोलॉजी के क्वेश्चंस करने के लिए बैठे और आपने बहुत सारे बायोलॉजी क्वेश्चंस कर दिए, तो अंदर से एक अलग ही कॉन्फिडेंस आप लोगों के लिए आ जाएगा और आपका जो दिमाग है वो बिल्कुल पॉजिटिव चलेगा और आपको लगेगा कि, कि मतलब कि, कि हाँ मैं इसको एग्जाम को क्रैक कर सकता हूँ, इसमें सिलेक्शन ले सकता हूँ। अगर मान लीजिए आपने क्या काम किया, आपका जो बायोलॉजी है बायोलॉजी लास्ट में दे रखी है, शुरुआत में फिजिक्स दे दी और फिजिक्स आपकी वीक है, और मान लीजिए आगे के जो 10-12 क्वेश्चंस हैं वो हार्ड क्वेश्चंस मान लीजिए हो और उन क्वेश्चंस को आप ना कर पाओ, तो आने वाले समय में क्या होगा, आने वाले क्वेश्चंस के साथ क्या होगा कि जो क्वेश्चंस तुम पर आता होगा वो भी नहीं आ पाएगा और आपकी हिम्मत टूट जाएगी और आपको लगेगा कि मेरे तो इतने सारे क्वेश्चंस गलत चले गए, मुझसे ये नहीं होगा। मतलब आपने सुना होगा first impression is the last impression. अगर आप एग्जाम टाइम में शुरुआत के अच्छे खासे क्वेश्चंस कर लेते हैं, सही कर लेते हैं, तो आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी आ जाती है। अगर आप शुरुआत में नेगेटिव कर देते हैं तो एक नेगेटिव एनर्जी आ जाती है और नेगेटिव एनर्जी आने के बाद बहुत से लोग तो अपने आप को संभाल लेते हैं, लेकिन बहुत से लोग अपने आप को नहीं संभाल पाते। तो मैं बस आप लोगों से ये कहना चाहता हूं कि जो आपका बेस्ट सब्जेक्ट है आप पहले उन क्वेश्चंस को करें, और जब भी आप क्वेश्चंस को करने के लिए बैठे तो इस चीज का विशेषकर ध्यान दें कि हर एक प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ें। जब तक आपको आंसर नहीं देना है जब तक क्वेश्चंस को पूरी तरीके से आप ना समझ जाएं, क्योंकि ये नीट का एग्जाम है, इतना मतलब हलवा एग्जाम नहीं है ये। आपको बता दें क्वेश्चंस जो बनेंगे वो बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनेंगे, लॉजिकल क्वेश्चंस बनेंगे, वो भाषा में आप लोगों को फंसाने की कोशिश कर सकते हैं। मिलान जो है, मिलान को बड़े ध्यान से करना, ठीक है। क्वेश्चंस के जो ऑप्शन है, ऑप्शन ऐसा नहीं कि आपने प्रश्न पढ़ा ऑप्शन ए जो है वो आपको लगा और टिक मार दिया, नहीं, ऑप्शंस हमेशा आप लोगों को चारों के चारों पढ़ने होंगे। उसके साथ आपको क्या काम करना है, अगर ये काम आपके हो जाते हैं, क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, तो मैंने वैसे आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करने की जो एमसीक्यू ट्रिक है वो मैंने बता रखी है, आप उसे जाकर देख सकती हैं। और इसी वीडियो, इसी वीडियो के आई बटन में मैं आप लोगों को दे दूंगा कि मैंने टॉप 50 क्वेश्चंस की मैंने एक वीडियो बनाई है, आप उससे जाकर देख सकते हैं। ये वीडियो अगर आप चाहते हैं कि मतलब कि और लास्ट टाइम हमें क्या करना चाहिए, तो कुछ भी नहीं करना, आप बस एक काम करो, हमारी प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर नीट क्रैक करने वाली मतलब कि एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, उसकी जो वीडियो है 10-12 वीडियो, उन सभी वीडियो को आप देख लीजिए। उनसे क्या होगा कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, आपका कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आपको पॉजिटिव रहने की हिम्मत आ जाएगी। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। और एक चीज़ विशेष का ध्यान देना कि जब भी आप घर से निकलें एग्जाम देने के लिए तो आप अपने गुरु से मिलकर जाएं, आप अपने माता पिता से मिलकर जाएं, उनका आशीर्वाद लें। ये चीज़ जो है, अपना जो मंदिर है, मंदिर में हाथ जोड़कर जाएँ। ये चीज़ जो होती है आपके दिमाग को, आपके शरीर को, माइंड को पॉजिटिव एनर्जी देने का काम करती है, जिससे आप पॉजिटिव रहते हैं, ठीक है। अगर माइंड में एनर्जी नेगेटिव है, मान लीजिए आसपास का नेगेटिव माहौल है, तो आपका जो एग्जाम है बहुत बेकार जाएगा। अगर आपका माइंड फ्रेश है, कूल माइंड में हो और बिल्कुल पॉजिटिव हो, आप अंदर से एग्जाम देने के लिए एक्साइटेड हो, तो यकीन मानिए बहुत से ऐसे क्वेश्चंस भी होंगे जो तुम पर नहीं आते, लेकिन उन्हें भी आप करके आ पाओगे। आपको बता दें, जब भी आप एग्जाम में बैठे तो एग्जाम में कोई भी ऐसी गलतियां मत करना जो आपको भारी पड़ जाए, ठीक है। एग्जाम में जैसे मान लो आप ओएमआर सीट जो होती है ना, ओएमआर सीट में कोई एक गोला भर दिया, मान लो सी को भरना था, उसने डी को भर दिया, अब वो क्या काम करेगा, सी को भी भर देगा, तो दो दो गोला अलाउड नहीं है। दूसरी चीज, आपको ये जो होते हैं ना वाइटनर वगैरह यूज, वाइटनर यूज वगैरह का यूज करना भी अलाउड नहीं है। तो हर एक गोले को जब भी आप भरें तो बहुत ही अच्छे तरीके से भरें, इस तरीके से भरें कि मान लीजिए एक बार आपने गोला भर दिया तो वो फाइनल होना चाहिए।
गोला अच्छी तरीके से भरना और कंप्लीट ही भरना, ठीक है। आप अपना वहां पर रोल नंबर डालना बिल्कुल मत भूलना। रोल नंबर और जो भी उसमें इंफॉर्मेशन पूछी गई है वो सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को भरनी है। जब ये सारी चीजें हो जाएं तो, तो आपका जो तीन घंटे का एग्जाम होगा उस एग्जाम को तीन घंटे से कोशिश करना पहले करने की, ठीक है। और आपको बता दें कोई क्वेश्चन आपको ऐसा लगे कि इसमें बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन है या बहुत ज़्यादा इसमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, या मान लो एक या दो बार आपने कैलकुलेशन की उसके बाद भी उस किसी क्वेश्चन का फिजिक्स का या केमिस्ट्री का उसमें आंसर नहीं आ रहा, तो उस समय उसे तुरंत छोड़ देना। दो, आपको किसी भी क्वेश्चन को टाइम देना है, सिर्फ जो अगर मान लो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है तो एक बार टाइम दो, दो बार टाइम दो, दो बार के बाद तीसरी बार भी उस क्वेश्चन को टाइम नहीं देना, क्योंकि अगर तीसरी बार टाइम दिया तो जो दूसरे क्वेश्चन हैं उनका वो समय खा जाएगा। तो आप ऐसे ही गलती मत करना कि एक ही क्वेश्चन पर लगातार लगे हुए हैं, ऐसा नहीं करना। जो हार्ड क्वेश्चन है वो भी चार नंबर का है और जो ईजी क्वेश्चन होगा वो भी चार नंबर का है, तो आप चार नंबर का ईजी वाला कर लो ना, हार्ड वाला जो है करना, लेकिन लास्ट में कर लेना, क्या दिक्कत है। जैसे आप लोगों का एग्जाम हो जाए, एग्जाम मान लीजिए आपका कंप्लीट, एग्जाम वहाँ हॉल से जब आप बाहर निकले तो एग्जाम हॉल से बाहर निकलने के बाद में आपको खुद पता चल जाता है कि आपका एग्जाम किस तरीके से हुआ है। आंसर की कुछ समय बाद आई जाएगी तो आपको पता चल जाएगा कितने क्वेश्चन सही हैं, कितने क्वेश्चन सही नहीं है, ठीक है ना। तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। दूसरी चीज ये है कि आपने जो भी एग्जाम दिया है ये वाला नीट का, आपने फुल एफिशिएंसी के साथ दिया है, ठीक है। आपका अब जो भी रिजल्ट आएगा वो आपको स्वीकार होना चाहिए, चाहे वो पॉजिटिव रिजल्ट हो चाहे वो नेगेटिव रिजल्ट हो। पॉजिटिव रिजल्ट है तो आगे की हम प्रिपरेशन करेंगे ही, अगर नेगेटिव रिजल्ट है बाई चांस तो जिस व्यक्ति की एफिशिएंसी है वो दोबारा प्रिपरेशन कर सकता है, और नहीं तो बहुत सारे ऐसे कोर्स मौजूद हैं जो नीट के बिना भी आप लोग कर सकते हैं। अगर आप मेडिकल लाइन में जाना चाहते हो तो नीट के बिना भी बहुत सारे कोर्स हो सकते हैं, ऑप्टोमेट्री कर सकते हो, डी फार्मा वगैरह कर सकते हो, ठीक है, डीएमएलटी कर सकते हो, बीएससी नर्सिंग कर सकते हो, बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जिसे हम कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं है कि मतलब कि एमबीबीएस नहीं हुआ तो हमारी जिंदगी खराब, अरे काय की जिंदगी खराब, बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने एमबीबीएस नहीं की है फिर भी वो बहुत अच्छा खासा कमाते भी हैं और उनका अच्छा खासा नाम भी है। तो आप लोग बस इतना रहिएगा, माइंड पर बहुत ज़्यादा प्रेशर मत रखना, हो जाए तो ठीक है, अगर नहीं हो तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, प्लेलिस्ट में चले जाना हमारी में, या फिर मैं I card में बटन में डाल दूंगा, वो आपको मिल जाएगी वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।